नमस्कार मेरे किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर। किसान भाइयों, ये डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी गेहूँ की वैरायटी आप देख रहे होंगे, कितना अच्छा कलर इस पर आया है। आ, कल्ले इसमें बनने शुरू हो चुके हैं और मुझे लग रहा है कि अगले आने वाले 10-15 दिन में जैसा खेत किसान को चाहिए बिल्कुल ऐसा ही खेत ये बन के तैयार हो जाएगा। किसान साथियों, अगर गेहूं की फसल में आपके पीलापन है तो बिल्कुल भी गेहूं अच्छे से विकास नहीं करेगा, उसमें कल्ले नहीं बनेंगे और फोटोसिंथेसिस जो भोजन बनाने की प्रक्रिया वो भी गेहूं की फसल सही से नहीं कर पाएगी और आपका उत्पादन जैसा आप गेहूं से लेना चाहते हैं वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। किसान साथियों, ये आवश्यक है कि गेहूं की फसल बिल्कुल बढ़िया कलर पे हो, हरे, तभी गेहूं सही से विकास करता है। लेकिन कई मेरे किसान भाइयों की फसल में सारे इंतजाम, सारे खाद के बावजूद भी अगर पीलापन है तो किसान भाइयों उसको हम ज़मीन के साथ साथ स्प्रे के माध्यम से भी अगर खाद देवें तो हमें अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि ज़मीन से जड़ के माध्यम से फसल खाद को अवशोषित करेगी और ऊपर से अगर हम नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, मैग्नीशियम, जिंक और सल्फर, ये पाँच छः तत्व हैं, अगर ऊपर से दे दे तो किसान भाइयों बिल्कुल भी अगर आपकी मिट्टी ठीक है और फसल में कोई रोग नहीं लगा तो फिर कोई कारण नहीं बचेगा कि आपकी फसल इस तरीके की ना हो और बढ़िया विकास करना शुरू ना करे। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा प्रोडक्ट बताने वाला हूँ जिसका अगर आप गेहूं की फसल में स्प्रे करेंगे तो बहुत ही कम खर्च में आपको बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा और आपकी फसल पे कैसा भी पीलापन हो वो बिल्कुल दूर हो जाएगा। किसान भाइयों, अगर बुआई के समय हम नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, जैसा कि मैंने कई वीडियो में बताया कि गेहूं की फसल में या धान की फसल में या ऐसी फसल में जिसकी हम निराई गुड़ाई नहीं करते, उसमें हमें ये तीनों खाद बुआई पे ही लगभग सत्तर परसेंट मात्रा, सत्तर अस्सी परसेंट मात्रा जितना भी खाद हम देने वाले हैं वो बुआई पे ही हमें डाल देना चाहिए, क्योंकि हम इसकी निराई गुड़ाई नहीं करेंगे और ऊपर से जब हम खाद डालते हैं अपनी फसल में तो उसके हमें ज़्यादा लाभ नहीं मिलते। आ, कई किसान साथी डीएपी का, एनपीके खाद का इस्तेमाल पहले पानी पे करते हैं, उसके ज़्यादा रिजल्ट हमें नहीं मिलते। किसान भाइयों, इन फसलों में जिनमें निराई गुड़ाई नहीं होती, हमें बुआई में ही सारे खाद डाल देने चाहिए। और उसके बाद मैंने एक प्रैक्टिस बताई थी कि आप यूरिया पहले पानी पे डाल लो, थोड़ा सा ह्यूमिक ले लो उसमें एक किलो प्रति एकड़, और किसान भाइयों पानी दे दो उसको, और पानी देने के बाद उस पर सात दिन बाद एक एनपीके और माइक्रो न्यूट्रिएंट का स्प्रे कर दो। किसान साथियों, बिल्कुल गेहूं की फसल में फिर लास्ट तक हमें कोई भी एक्स्ट्रा खाद लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी से ही हमारा गेहूं बनता चला जाएगा, बहुत सुंदर आपका खेत हो जाएगा। कुछ नहीं करना और ना ही कोई स्प्रे लगानी किसान भाइयों, ना कुछ करना। ये प्रैक्टिस अगर हम कर लेंगे तो हमारा गेहूं बन जाएगा। लेकिन अगर आप सही टाइम पे यानी बुआई में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश नहीं दे पाए तो किसान भाइयों आप इस स्प्रे का इस्तेमाल करके अपनी गेहूँ की फसल को रिकवर कर सकते हैं। बहुत सुंदर इसके रिजल्ट आपको मिलेंगे। किसान भाइयों, मैं बात कर रहा हूँ एरीज कंपनी के एक प्रोडक्ट मेजर सोल के बारे में। ये स्प्रे के लिए बना गया प्रोडक्ट है। एक केजी प्रति एकड़ आपको ये स्प्रे में इस्तेमाल करना है किसान भाइयों। पहला पानी जैसे ही आप दे दें उसके पाँच दिन सात दिन बाद आपको ये स्प्रे लगानी है और पहले पानी पे आपको यूरिया ज़रूर डालना है गेहूं की फसल में, उसके बाद ये स्प्रे लगानी है। किसान भाइयों, इसके अंदर phosphorus, potash, magnesium, sulphur, zinc ये बहुत अच्छी मात्रा में दिए गए हैं। किसान भाइयों, पंद्रह प्रतिशत इसके अंदर पोटेशियम है, पंद्रह प्रतिशत इसके अंदर फास्फोरस है और जिंक दो प्रतिशत है लगभग, सल्फर की मात्रा बारह प्रतिशत इसके अंदर दी गई है। किसान भाइयों, इसको अगर हम स्प्रे में इस्तेमाल करेंगे तो हमारी फसल पे कैसा भी पीलापन हो वो बिल्कुल दूर हो जाएगा। हाँ, लेकिन यूरिया का इस्तेमाल आपको ज़मीन में ज़रूर करना है क्योंकि इसके अंदर यूरिया नहीं है किसान भाइयों। यूरिया आपको ज़मीन में देना है, जैसे ही आप पहला पानी देंगे और इसकी आपको स्प्रे लगा देनी है। किसान साथियों, बिल्कुल ज़बरदस्त रिजल्ट आपको केवल आठ दिनों में ही अपनी फसल पे देखने को मिलेंगे और ये आपको बाज़ार में चार सौ से लेके पाँच सौ के बीच में मिलेगा। कहीं पे सवा चार सौ, कहीं पे साढ़े चार सौ रुपये में आपको ये एक किलो का पैकेट मिल जाएगा। अगर हम अलग-अलग इन सब खादों को लेते हैं तो ये हमें महंगे पड़ते हैं किसान भाइयों। और एरीज के प्रोडक्ट की बात ही अलग है किसान भाइयों, बहुत शानदार ज़बरदस्त रिजल्ट एरीज कंपनी के रहते हैं। तो आप सल्फ़र, जिंक, मैग्नीशियम अलग से ना खरीद के, पोटास और फास्फोरस अलग से ना खरीद के इस एक स्प्रे का इस्तेमाल करिए किसान भाइयों। यूरिया आप ज़मीन से दे दीजिए, सारे के सारे पोषक तत्वों की पूर्ति आप पहले पानी पे अपनी फसल को दे देंगे तो फिर से अगर पीलापन है आपकी फसल में तो फिर से जो है आपकी फसल यहीं से ही पहले पानी से रिकवर करना शुरू करेगी और ज़बरदस्त उसमें कल्लों का विकास शुरू हो जाएगा किसान भाइयों, अगर फसल में कोई रोग नहीं है तो। वरना किसान साथियों, मैंने बताया था आपको, बुआई पे सारे खादों का इस्तेमाल करो, पहले पानी पे यूरिया का इस्तेमाल करो और एक स्प्रे लगा दो एनपीके की और माइक्रोन्यूट्रिएंट की, उसी में ही गेहूं की फसल अच्छी चल जाती है। आ, वैसे इसका इस्तेमाल हमें एक बार अपनी फसल में ज़रूर करना चाहिए। ये जो प्रोडक्ट है ये वीट के लिए ही स्पेशल प्रोडक्ट बनाया गया है। बहुत सुंदर इसके गेहूं की फसल में आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। एरीज कंपनी का मेजर सोल एक किलो प्रति एकड़। धन्यवाद।